The question is, two walls are drawn at random from a bag containing two white, three red, five green and four black walls, one by one without replacement. Then find the probability that both the walls are of different colors. Two walls निकाले गी है एक बैक से, जिसमें हमारे पास white, red, green and black color की walls हैं. और without replacement निकाले गी हैं. Then find the probability that both the walls are of different color. हमें चाहिए walls different color के. Right, यानि कि अगर एक white है तो दूसरी red होने चाहिए. white के साथ green भी आ सकती है, white के साथ black भी आ सकती है, red के साथ green भी आ सकती है, red, black भी हो सकती है. तो ऐसे बहुत सारे किसिस निमारे बन सकते हैं यहाँ पर. क्यूंकि हमें different color की बोल चाहिए. Right, तो first of all यहाँ पर मैं event suppose कर लेती हूँ. i, i में इसलिए denote कर रहे हूँ, i-th draw के लिए, ठीक है? i stand for i-th draw और i की value हो सकती है, 1, 2. means यहाँ पर w1 और w2. और w1 का मदलब यहाँ की first draw में आई है, w2 का मदलब है की second draw में आई है. two words लिकालने वाले ना क्योंकि हाँ. So, ऐसे ही, w i, r i, g i and v i. Be the events of drawing. White, red, green and black bowl in i-th draw. respectively, right? तो first of all, यहाँ पर हमारे पास देखो, जो required probability होगी, वो क्या होगी? मुझे निकालनी है, balls of different color. balls of different color. अब लेकिन मैंने यहाँ पर जैसे starting में बताया है, कि अगर two different colors चाहिए, तो मेरे पास cases बहुत सारे बन रहे हैं. W के साथ R है, और अभी तो ऐसा भी होगा, इसका opposite की पहली R है, दूसरी white है, right? W के साथ G है, W के साथ B है, ऐसे R के साथ भी बनेगे, G के साथ भी बनेगे और B के साथ भी. तो वहाँ पर cases बहुत सारे हो जाएंगे, तो हमें क्या गरना है इस type के question में, जब number of colors जो है जादा है, तो वहाँ पर हम करते हैं इसका opposite, आप इसके opposite की probability निकालो. opposite का मतलब क्या हुआ है, हाँ different color की bowl चाहिए थी हमें, तो हम क्या करेंगे, हम same color की bowl निकालेंगे, same color की bowl निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें पता है कि same color की bowl हो, और अगर different color की bowl हो, तो उन दोनों की probability का sum रहेगा 1, तो हम different color की निकालने के लिए, पहले same निकालेंगे और उसको फिर 1 में से minus कर देंगे, तो यानि कि this can be done as 1 minus probability of bowls are of same color, same color की bowl निकालना हमारे लेंगे easy है, कैसे कि ऐसा हो सकता है इसमें, कि दोनों ही white आजाएं, दोनों ही आपके पास red आजाएं, दोनों बोल्स आपके पास green हो, G1, G2, या फिर B1, B2, ऐसा हो सकता है, और यह सारे event जो हैं, कैसे यह से हम लिख सकते हैं, यहां आप कैसे करने वाले हैं हम, probability of W1, W2, प्लस, क्योंकि और में चल रहा ना, तो प्लस में आ जागई, R1, R2, प्लस, G1, G2, प्लस, B1, B2, अब यहां पर एक बात इसने बोली थी, कि जो हमारी, जो दोनों बोल्स हैं, वो हमने निकाली है, without replacement, ठीक है, तो without replacement है, तो मतलब है independent नहीं है, हमारे पास, तो कैसे लिख सकते हैं, यह से हम आगे, पहली वोल अगरम ने निकाली है, W1, तो W2 बाइ W1 लिखना होगा, कि जो W1 ने already have occurred, right, R1, R2 बाइ R1, प्लस, प्रोबाबिलेटी अफ G1, G2 बाइ G1, प्लस, प्लस, प्रोबाबिलेटी अफ B1, B2 बाइ B1, अब देखो, इनकी प्रोबाबिलेटी कैसे निकालनी है, प्रोबाबिलेटी अफ W1, पहले मैं आपर बता जेती हूँ, फर्स अगर आपको वाइट बोल निकालनी है, तो वह 2 में से निकलेगी, टोटल बोल कितनी है हमारी है, यहाँ पर, 5 प्लस, 4, 9, 9 and 5, 14 बोल्स है हमारे पास, right, तो फर्स अगर वाइट बोल निकालनी है, वह तो 2 में से निकलेगी, तो ऐसे ही हम इन चारों पार्ट में, यहीं की चारों कलर्स के लिए, वाइट, रेड, ग्रीन and ब्ल्यू, सबके लिए हमें ऐसे ही प्रॉबाबिलिटी, फाइंट करनी हो और यहाँ लिखनी है, तो हम डिरेक्ली यहाँ पूट करते हैं, वन माइनस, पहली थी वाइट बोल के लिए, तो 2 अपॉन 14, 1 अपॉन 13, यह मैंने यहाँ आप एक्स्प्रेइन कर दिया है कि कैसे था, अब नेक्स्ट थी हमारी रेड बोल, रेड बोल कितनी थी, रेड बोल पहले 3 थी हमारे पास, तो आउट ओफ 14 आएंगी, तो सेकिंड बोल के लिए क्या होगा, रेड तू रह जाएंगी, और टोल भी आपके पास एक कम हो जाएगी, नेक्स्ट हमारे पास था, ग्रीन बोल के लिए, ग्रीन कितनी है, हमारी 5, तो 5 आउट ओफ 14 है, लेकिन दूसरी ग्रीन 4 में से निकलेगी, आउट ओफ 13, और लास्ट थी हमारी ब्लाक, ब्लाक थी हमारे पास 4, तो 4 अपॉन 14, इन्टो 3 अपॉन 13, राइट, तो अभी यहां पर इसको आप सॉल्व करोगे, 2 अपॉन 14 इन्टो 13, यानि कि यह हमारे पास हो जाएगा, 182, 6 अपॉन 182, 20 अपॉन 182, 12 अपॉन 182, तो यह हो गया आपके बाद, 6 प्लस 2, 8 और 20 और 20, 40, 1 माइनस 40 अपॉन 182, माइनस करेंगे अपॉन 182, यह कैंसल आउट हो जाएगे आपके पास, तो 71 यह हमने कैंसल किया है, 2 के टेबल पे, 91, तो 71 अपॉन 91, यह हमारा रिकॉयर्ड आंसर है, थिंक्यू,